हेलो दोस्तों असलाम वालेकूम रह्मत वरकातों आप लोगों का फिर से मेरे गोट फाम यूटूब चैनल पर इस्तेखबाल है खुशाम जीदे वलकम है दोस्तों आज एक खास वज़े से आप लोगों के सामने में हाजिरे खिद्मत हुआ दोस्तों आज चार वज़े राज तो दोस्तों बकरियां तो आराम से खा रहे हैं तो मैं इसलिए आप लोगों के सामने आया कि कुछ काम बचा हुआ था कल जो मैंने मुकमल कर दिया तो वही बताने के लिए हाजिरे खिद्मत हुआ दोस्तों चलो बगएर देर किये कि मैं आप लोगों को उस चरफ लेकर चल काफी जमीन भुग गई अब इसके लिए अधारी कुस्ट्र बनना पड़ेंगा टीना है हमारे पास एक्स्ट्रा पड़े हुए उतना कुछ तर्कीप करना पड़ेंगा दर्बहर यह देखिए दोस्तों यह उपर कपड़ा बने थे हम लोग फिर नीचे कपड़ा उपर से बने दे मगर है न यहां नहीं बने थे इसको भी मैं टैक करके बन दिया देख सकते हैं इसको लाक कैसे मारा यह लकड़ी दिख रहे हैं लाक मारा उससे कि यहां पर की लकड़ी निकल जारी निकल जारी के निकल जारी इस तरीखे से यह यह हो गया कि उसको हतोड़ी का मार होना पड़ता है यह देखिए पूरा कंप्लेट हो गया अलहम दिल्ला उधर से भी प्याक हो गया कि उधर से भी रस्ता रखा इधर से भी रखा रस्ता यह रस्ता भी प्याक हो जाएंगा इंशाल्ला तो यह देखिए आपको अंदर लेकर जाकर बताएं यह देखिए हैं देख रहे हैं आप यह चल रहा है काम धीरे धीरे करना है अब जैसा दिमाग में आ रहा है वैसा कर रहूं दोस्तों देखिएंगे अब क्या होता क्या नहीं फाइदा होता नुक्सान होता कर रहे अब हर खदम आगे बढ़ा बढ़ा कर अब आगे कि अल्ला की मर्दी है अब यह काम सही हो रहा या गलत हो रहा अल्ला ही को मालू हम क्या बोल सकते हैं कर रहे अब काम हलू हलू काम कर रहे फाइदा हुआ फाइदा नुक्सान हो नुक्सान तो जैसा समझ में आ रहा दोस्तों वैसा कर रहा हूं अगर फाइदा हुआ तो ठीक है नुफसान हुआ तो भी ठीक है अल्ला की मर्जी है यह काम हुआ आप लोग अभी बताया मैं आप लोगों को वीडियो किस तरीखे से काब चल रहा है यह देखिए अलहमदिल्ला काफी बड़ा है तो देखने आता मर्जी है अल्ला की तो यह मजबूत हो गया दोस्तों आप लोग देख सकते हैं थोड़ा यह सिमीट का काम करना है आज कर दींगे इंशाल्ला वो बोट को भी अंदर लेकर जाना है बोट का भी काम रह गया तो दोस्तों यह काम हुआ इसलिए आप लोग को बताना जरूरी समझा जो कोई भी अगर फार्म दालना चाह रहे हैं फार्म दालना चाह रहे हैं वो बिंदास फार्म दाल सकते हैं और यह कपड़ा बनने का है अभी काफी कपड़ा मुझूद है यह देखिए पुरा पानी आ गया पारिश का अंदर धिंगाना हो गया पुरा अब इसकी तरकीप सोचना पड़ेंगा यह पानी ना आ सके इसके लिए यह बकरियां हमारे खा रहे हैं यह देखिए बड़े मज़े से जो कमजोर बक्री हो गई बहुत कमजोर परसुमेंच एक मेहना दो महने पहले जनी सोय बकरी विक्निस हो गई विख सारी कोशिशे कर रहा हूं उसको मोटी कर नहीं लेकिन आक्या मियाब हो रहा हूं है देखिंगे अभी ये कामों की तरफ तवज्ज़ है मेरे अगक्रे काम कम्पलेट हो गए तो इन्शाला बकेरों की तवज्ज़र दूँगा इस्वार के दिन से इन्शाला मुरुखा आना चालो हुझेंगे कल हफता है परसुम की दिन से इन्शाला बोलो इन्शाला तो द करें और बेल आइकन को जरूर दबाईए और शेर कीजिए और इजाज़त दीजिए अल्ला हाफिस जैहिंद जैतिलंगाना